चुनाव आयोग साफ तौर पर संकेत दे चुकी है कि छठ पूजा के बाद दो विधानसभा तारापुर और कुशेश्वर स्थान में उपचुनाव होने वाले हैं, जिसके बाद जेडीयू और आरजेडी अपने संगठन को धारदार बनाने में लग गई है। रविवार को ही जेडीयू राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह की अध्यक्षता में दो दिवसीय प्रमंडलीय समीक्षा बैठक की गई थी और तमाम जिलाध्यक्षों को एक महीने का वक्त दिया गया और कहा गया कि इस एक महीने के अंदर प्रखंड स्तर पर, पंचायत स्तर पर और गांव स्तर पर जो संगठन की इकाई है उसको मजबूत किया जाए, उसका गठन किया जाए। और इधर आज तेजस्वी यादव अपने पोलो रोड स्थित आवास पर दक्षिण बिहार के तमाम जिलाध्यक्षों, जिला प्रधान महासचिव के साथ साथ प्रखंड अध्यक्षों का ट्रेनिंग शिविर चला रहे हैं। बाकायदा आज आरजेडी के तमाम आलाकमान नेता मौजूद होंगे। बता दें कि 8 सितंबर को ही जगदानंद सिंह ने साफ तौर पे बता दिया था कि 21 से 22 सितंबर को तेजस्वी यादव के पोलो रोड आवास पर तमाम जिलाध्यक्षों, दक्षिण बिहार के तमाम जिलाध्यक्षों, जिला प्रधान महासचिव और प्रखंड अध्यक्षों का ट्रेनिंग शिविर लगाया जाएगा और बाकायदा उन्हें बताया जाएगा कि कैसे आने वाले वक्त में आपको अपने जिले में संगठन को धारदार बनाना है, मजबूत करना है। राजनीतिक विशेषज्ञ मानते हैं कि ये सब कुछ तारापुर और कुशेश्वर स्थान के उपचुनाव को देखते हुए किया जा रहा है, क्योंकि ये जेडीयू और आरजेडी के बीच कहीं ना कहीं सबसे बड़ी लड़ाई होगी, क्योंकि इसके बाद एक परसेप्शन बनेगा कि किसका पलड़ा भारी है। आपको पता होगा 2020 के विधानसभा चुनाव के बाद चाहे वो तारापुर का सीट हो या फिर कुशेश्वर स्थान जेडीयू के खाते में गई थी, लेकिन जेडीयू के दोनों विधायकों का निधन हो गया। उसके बाद ये सीट से स्वाभाविक तौर पर एनडीए की तरफ से जेडीयू के उम्मीदवार होंगे, वहीं महागठबंधन की तरफ से तेजस्वी यादव ने स्पष्ट कर दिया है कि आरजेडी अपने उम्मीदवार उतारेगी और अब दोनों के बीच में महामुकाबला होने जा रहा है। और इसी को देखते हुए आज तेजस्वी यादव उन तमाम कार्यकर्ताओं को ट्रेनिंग देंगे और साथ ही साथ आरजेडी के जो तमाम आलाकमान नेता हैं, 8 सितंबर को ही तेजस्वी यादव ने साफ तौर पर कह दिया था कि सबसे बड़ी भूमिका जिला अध्यक्षों की होने वाली है और आने वाला वक्त उन्हीं का होगा और हमारी नजर उन तमाम कार्यकर्ताओं पर है और वो अपने पद के अनुसार काम करें। आने वाले वक्त में सभी को उचित सम्मान दिया जाएगा। साफ तौर पर तेजस्वी यादव ने कार्यकर्ताओं को कहा था कि अब गणेश परिक्रमा करने से काम नहीं चलेगा, बल्कि अब जो जनता की परिक्रमा करेगा संगठन में उसकी बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी। और 8 सितंबर को ही जब वो ये बात कर रहे थे कि इक्कीस सितंबर को दक्षिण बिहार के तमाम जिलाध्यक्षों और तमाम कार्यकर्ताओं को ट्रेनिंग दिया जाएगा, उस वक्त ही कहा था आने वाले वक्त में तारापुर और कुशेश्वर स्थान में उपचुनाव होने वाले हैं और पिछले विधानसभा चुनाव में हमने मात्र बारह हजार मतों के अंदर से सरकार बनाने में चूक गए थे, लेकिन इस बार अगर हम कोशिश करें तो हम दोनों उपचुनाव जीत सकते हैं। और साफ तौर पर कहा था कि आरजेडी के जो तमाम आलाकमान नेता हैं उनसे गुजारिश है कि वो अभी से उन तमाम विधानसभा क्षेत्रों में जाएं और अपना जनसंपर्क बढ़ाएं। और साथ ही तौर पे कहा था कि उन तमाम विधानसभा क्षेत्रों से हर सप्ताह दो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जाए। यानी साफ है किस तरीके से अब जेडीयू और आरजेडी दोनों उपचुनाव को लेकर कमर कस चुकी है और जो संगठन को लेकर ताबड़तोड़ मीटिंग चल रही है, चाहे एक तरफ संडे को ही यानी रविवार को ही ललन सिंह ने बाकायदा दो दिवसीय प्रमंडलीय समीक्षा बैठक आयोजित किया था और आज तेजस्वी यादव अपने पोलो रोड आवास में जो दक्षिण बिहार हैं के कार्यकर्ता हैं, जिलाध्यक्ष, जिला प्रधान महासचिव हैं, उनको ट्रेनिंग देंगे। उसके बाद तमाम उत्तर बिहार के कार्यकर्ताओं का जो ट्रेनिंग शिविर लगाया जाएगा। तो साफ है कि तारापुर विधानसभा और कुशेश्वर विधानसभा में जो चुनाव होने हैं, इसको लेकर अब जो है शंखनाद हो चुका है। दोनों पार्टियां अब कहीं ना कहीं पूरे जोर शोर से तैयारी में लग चुकी है, क्योंकि जेडीयू के लिए प्रतिष्ठा का विषय है। तो वहीं तेजस्वी यादव साफ तौर पे मैसेज देना चाहते हैं दोनों विधानसभा जीत कर कि आने वाला वक्त उनका है। और इस बीच चिराग पासवान की एंट्री हो गई है और पिछले दिन ही साफ तौर पे कहा है, कहा था कि वो आने वाले वक्त में दोनों विधानसभा से अपने उम्मीदवार उतारेंगे और जल्द ही उन तमाम उम्मीदवारों की औपचारिक घोषणा कर दी जाएगी। तो अब देखने वाली बात होगी कि आज मीटिंग चल रहा है, क्या कुछ नई चीजें निकलकर सामने आती हैं। जैसे ही कोई नया अपडेट आएगा हम उससे आपको इतलाह करते रहेंगे। आप देखते रहें जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।